स्लां आलेकुम डिये चुटेंट्स कैसे हैं आप सब मुझे उमिद है के आपसब ठीक होंगे हैर्य движ से होंगे मेरे लेक्चर Als Co समझ रहे होंगे सुन रहे होंगे और अपनेstar औरर अपने Barns की त्यारी करहें होंगे लियृ 2 आप पक्न Cave box में अपने comments देते रहें और मुझे अपने feedback से अगाह करते रहें मैं आपको respond भी करता रहूंगा जवाब भी देता रहूंगा तो dear students आज हम करेंगे lesson number 14 हमारी book का 14th lesson है Let's make our roads safer आएं हम अपनी सडकों को महफूज तर बनाएं तो सबसे पहले dear students हम इसकी करेंगे translation और translation में हम इसको paragraph wise देखेंगे कितने paragraph है और हर paragraph में क्या बात की गई है तो सबसे पहला जो हमारा पहला है students उसमें हमें बताया गया है कि traffic हादसात क्यों होते हैं किस वज़ा से होते हैं हमने जो notice किया है वो कहता है कि आपने यकीनन notice किया होगा notice का मतलब होता है मुशाहिदा करना मुशाहिदा करना observe करना किसी चीज़ को देखना वो कहता है कि आपने देखा होगा कि traffic हादसात होते हैं गाड़ी सवारी तेज रफ़तार से चलाने से हेलमेट ना पहनने से सीट बेल्ट ना बानने से और सुर्ख इशारा जो है लाल इशारा रेड सिगनल जो है उसको उस पर मत रुकने से उस पर ना रुकने से traffic हादसात होते हैं जिसकी वज़ा से हमारी सड़कें insecure हो जाती है unsafe हो जाती है हमारी सड़कें गेर महफूज हो जाती है secure का मतलब dear students महफूज होता है और insecure का मतलब गेर महफूज होता है तो इससे हमारी सड़कें गेर मैफूस हो जाती हैं और majority of victims जो है majority dear students कहते हैं अकसरियत को ज्यादा तादाद में तो अकसरियत या ज्यादा तादाद अकसरियत या ज्यादा तादाद जो victims की होती है victim कहते हैं शिकार को traffic हादसात के शिकार जो होते हैं जो लोग इनका शिकार बनते हैं उनकी अकसरियत उनकी ज्यादा तादाद जो है वो नौजवानों की होती है जवान लोगों की होती है बदकिस्मती से जो 30 साल की उमर से कम होते हैं तो हमें unfortunately का word reading के दोरान इसमें नजर आता है जिसका मतलब हो होता है बदकिस्मती से तो वह कहता है कि बदकिस्मती से जवान लोग ज्यादा ट्रैफिक हादसाथ का निशान निशाना बनते हैं और एक और वज़ाद ट्रैफिक हादसाथ की उसने बताई है हमें वह है इंडिसिप्लेंड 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 का मतलब dear students होता है in-discipline का मतलब होता है बदनजमी से वो कहता है कि बदनजमी से traffic हादसात पेश आते हैं बदनजमी से traffic jam होता है और congestion होते है congestion का मतलब है dear students rush लगना हुजूम होना भीड भाड भी इसको कहते हैं रश हुजूम या भीड भाड तो congestion और traffic jam जो है वो इस वज़ा से होते हैं क्योंके बदनजमी की जाती है और ये चीज जो है ये हमारे मनफी अंदाज में पेश करती है हमें मनफी अंदाज में हमारी nation को reflect करती है reflect का मतलब होता है जाहिर करना या अकासी करना अकासी का मतलब होता है रोशनी डालना तो ये हमारी कौम पर मनफी अंदाज में रोशनी डालती है तो फिर सवाल ये पैदा होता है किस तरह से हादसात को और casualties को इस word को casualty कहते हैं casualties का मतलब होता है अमवात या हलाकते तो अमवात और हादसात को कैसे रोका जाए ये सवाल पैदा होता है इस सवाल का जवाब ये है कि सड़क पर जो तहाफुज है सड़क पर जो हिफाज़त है वो उसको हम पहचाने उसको हम recognize करें recognize का मतलब होता है dear students, पहचानना, अगर हम सड़क पर पेश आने वाले हादसात को सबसे पहले तो हमें जरूरत है उनको पहचानने की, उनको हम पहचाने, किस तरह पहचाने, as social issue, social का मतलब होता है, मौशरती, ये social studies का हमें पता ही है, मौशरती एलों, तो सबसे पहले तो हमें जरूरत है, कि हम इनको पहचाने, मौशरती, मसले के तोर पर, मौशरती issue के तोर पर, और उसके बाद हम अपना play our role, अपना किरदार अदा करें, and discharge our responsibility, discharge responsibility का मतलब होता है, जिम्यदारी पूरी करना, discharge responsibility, जिम्यदारी पूरी करना, हम अपनी जिम्यदारी पूरी करें, हम अपनी जिम्यदारी पूरी करें, और to overcome this problem, overcome का students मतलब है, काबू पाना, हम इस मसले पर काबू किस तरह पा सकते हैं, कि हम इसको as social issue, मौशरती मसले के तोर पर, देखें, पहचाने, the foremost responsibility, अब foremost का क्या मतलब है, कि सबसे एहम, सबसे पहले, सबसे एहम, सबसे पहले, वू कहता है, कि सबसे पहली जिम्यदारी क्या है? हर शेहरी की सबसे पहली जिम्यदारी है, कि वो कानून की पासदारी करे, और उसकी ख्हलाफ वरजी ना करे, violation of traffic law is offense, violation क्या है? violation कहते हैं हिलाफ वरजी को, violation, का dear students मतलब होता है खिलाफ वर्जी वो एक offense है offense का मतलब है जुर्म traffic कवानीन की खिलाफ वर्जी एक जुर्म है none of us would ever like to be called an offender हम में से कोई भी offender कहलाना पसांद नहीं करेगा offender का students मतलब है मुझरिम हम में से कोई भी मुझरिम कहलाना पसांद नहीं करेगा and get penalized penalized का मतलब होता है सजा मिलना सजा पाना penalized का मतलब dear students सजा पाना होगा ठीक उसके बाद वो कहता है कि हम traffic कवानीन की पासदारी करें तो हम हादसात से यकीनी तोर पर बच सकते हैं तहकीक ये थाबित करती है research का मतलब होता है तहकीक वो कहता है कि तहकीक ये थाबित करती है कि 80 फीसद traffic के जो हादसात हैं वो होते हैं ability से या negligence से driver की negligence से होते हैं negligence का मतलब होता है रफलत बरतना यानि तवज्जो ना देना कोताही कमी करना गलिती कर देना इसको गफलत बरतना कहते हैं अर्दू में वो कहता है कि driver की गफलत बरतने से या उसकी गलिती से हादसात होते हैं फिर उसकी हादसात की जो dear students एक एक बड़ी वजुहात हैं वो discuss की गई हैं एक एक करके वो हम देख लेते हैं उनकी translation करते हैं overspeeding यानि तेज रफतार and rash driving rash का मतलब होता है अंधा धोंद यानि पागलों की तरह driving करना अंधा धोंद driving करना आगे पीछे बिलकुल भी ना देखना और गाड़ी को आगे लेकर जाना दबा के लेकर जाना और तेज रफतार से लेकर जाना ये चीज जो है ये most crucial है इंतहाई एहम है crucial का मतलब होता है एहम और factor का मतलब होता है वज़ा तो वो कहता है कि ये इंतहाई एहम वज़ा है most crucial factor है हादसात का, fatalities का, fatality का मतलब होता है, अमवाद, fatality, इसका मतलब होता है, अमवाद, अमवाद, dear students, मौत की जमा होती है, और speed limits जो हैं, वो specify कर दी गई है, मखसूस कर दी गई है, मुख्तलिफ सडकों के लिए, लेकिन driver तेज रफ़तार रखते हैं, उस रफ़तार की हद की पैर्वी नहीं करते, उसको follow नहीं करते, जिसकी वज़ा से हादसात होते हैं, driver हजरात जो होते हैं, वो अपनी रफ़तार उनको कम कर देनी चाहिए, school'ों के नजदीक, college'ों के नजदीक, hospital'ों के नजदीक, urban areas के नजदीक, urban का मतलब होता है, काड़ी की रफ़तार को कम कर देना चाहिए, सवारी की रफ़तार को कम कर देना चाहिए, क्योंकि ये चीज जो है ये सिर्फ और सिर्फ सड़क पर सड़क इस्तमाल करने वालों के लिए नुकसान का बाइस बन सकती है और उसके साथ-साथ ये चीज जो है इट कैन इन्वोक पैनल्टी जो है इन्वोक का मतलब होता है दावत देना और पैनल्टी का मतलब होता है सजा invoke का मतलब दावत देना और penalty का मतलब सजा ये चीज जो होती है over speeding या तेज रफ़तार सजा को दावत देती है और legal action को legal action का मतलब है कानूनी कारवाई कानूनी कारवाई तो ये चीज जो है कानूनी कारवाई को दावत देती है उसके बाद दूसरी एहम चीज जो dear students बताई गई है वो है mobile phones का इस्तेमाल गाड़ी चलाते वक्त तो गाड़ी चलाते वक्त mobile का इस्तेमाल जो है वो potentially dangerous act है वो एक potential का मतलब होता है potentially का मतलब होता है बहुत ज्यादा हद तक ये potentially dangerous होता है बहुत ज्यादा हद तक खतरनाक होता है जिसकी वज़ा से इंतहाई सीरियस या इंतहाई खतरनाक हादसाद जहें वो पेश आ सकते हैं मुबाइल इस्तमाल करने से क्या होता है कि हमारी attention divert हो जाती है तवज्जो जो हट जाती है तवज्जो हट जाने को attention divert कहते हैं ये driver की तवज्जो हटा देता है और अगली बात जो उसने हमें बताई थे हुआ थी के हमें mobile phone का इस्तमाल जो है वो नहीं करना चाहिए और उसको discourage करना चाहिए discourage का डियर students मतलब है ये होसला शिकनी करना ये होसला अफजाई के opposite word है इसको होसला शिकनी करना कहते हैं इसकी हमें होसलह शिकनी करनी चाहिए and as it is prohibited under the traffic laws traffic laws में traffic के कवानीन में मुबाइल का इस्तेमाल जो है वो प्रौहिबिट किया गया है मना किया गया है तो इस तरह जो हम्हें ऑगली वज़ा जो बताई गई है वो है seat belt का ना पहनना not wearing of seat belts जो है वो cause करती है accidents को traffic हादसात seat belt ना लगाने की वज़ा से seat belt ना बहनने की वज़ा से पेश आते हैं तो motorcyclist जो हैं वो इंतहाई हद तक vulnerable होते हैं हलाक कर देने वाले हादसात के हलाक कर देने वाले हादसात के शिकार होते हैं हेलमेट जहां उनको हिफाज़त देता है सवेर किसम के हादसाथ से सवेर का स्टुडेंट्स मतलब होता है शदीद या इंतहाई शदीद हादसाथ से इंतहाई हादसाथ से हेलमेट जहां वो लोगों को बचाता है और इससे होता ही है कि in case of head and face injury अगर चेहरे पर या मुँपर कोई चोट आ जाए तो उसके सिलसले में जो है उसके नतीजे में इनसान के survival के chances survival के इमकानात जो है वो survival कहते हैं बचना ये इनसान के बचने के बच जाने के इमकानात 80% तक बढ़ा देता है फिर हमें जो अगली चीज़ डियर सुडेंट्स बताई गई है हादसाथ की वज़ा बनती है वो है traffic signals की violation traffic signals की खिलाफ वर्जी traffic signal जो हैं इंतहाई एहम उजार होते हैं traffic को traffic का इंतिजाम चलाने के लिए traffic को मनजम करने के लिए it is mandatory to stop on a red signal mandatory का students मतलब होता है लाजमी traffic signal जो सुर्ख signal होता है उस पर रुकना इंतहाई लाजमी होता है और एक लाल signal से जब आप गुजर जाते हैं आप लाल signal के बीच में से कुजर के बीच में से सुर्ख इशारए के बीच में से तो आप traffic के कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हैं और हमें ट्राफिक कवानीन की इज़त करनी चाहिए और पुलीज आफिसर्स की इज़त करनी चाहिए जो मैनुवली ट्राफिक का निजाम चलाते हैं जो हाथ से मैनुवली का मतलब हाथ से ट्राफिक का निजाम चला रहे होते हैं उनकी इज़त करनी चाहिए अगला मसला जो है जिसकी वज़ाए से ट्रैफिक के हादसात पेशाते हैं वो है lene discipline की خلاف बर्बजी करना lane dear students सडक का छोटा हिस्साँ होती है सडक का छोटा हिस्साँ होती है छोटा हिस्साँ किस तरह होती है कि उसे निशानात के जरीए तक्सीम किया जाता है उसने हमें बताया कि एक सड़क जो है वो लेन्स में डिवाइड होती है लेन्स में तक्सीम होती है सड़क पर मौझूद निशानात की वज़ा से मार्किंग्स का मतलब होता है निशानात Markings का मतलब निशानात सड़क पर मौजूद जो Markings होते हैं वो उसको चोटी-चोटी Lanes में Divide करते हैं और हर शखस को अपनी-अपनी Lane में रहना चाहिए और अपनी Lane जब भी हमने तबदील करनी हो, Lane तबदील करने से पहले हमें Properly यानि मुकमल तोर पर Indicate करना चाहिए यानि इशारा देना चाहिए इशारा देना अपनी गाड़ी का इशारा मुकमल तोर पर देना चाहिए और फिर अपनी Lane को Change करना चाहिए इशारा दिये बगाएर जब हम Lane Change करते हैं तो हादसात पेश आते हैं Extreme Left Lane जो Dear Students होती है Extreme का मतलब होता है इंतहाई यानि इंतहाई बाएं जानिब की जो Lane होती है इंतहाई बाएं जानिब की Lane पे Heavy Traffic होती है और यानि बड़े बड़े Trucks जो होते हैं वो इंतहाई बाएं जानिब होते हैं सड़क के और Slow Moving यानि आइस्ता चलने वाली गाड़ियां सड़क के इंतहाई बाएं जानिब होती है और इंतहाई दाएं जानिब जो होती है वो Overtaking के लिए यानि दूसरी गाड़ी को पीछे छोड़ने के लिए इंतहाई दाएं जानिब की Extreme Right की Lane यूज़ की जाती है Lane Straddling जो होती है वो इंतहाई serious accident जो है कर सकती है वो इंतहाई हतरनाक हद तक के accident जो है उनका सबब बनती है Straddling का मतलब होता है दोनों जानिब से पार करना दोनों जानिब से सड़क पार करना के Straddling जो होती है जबाब सड़क को बाएं जानिब से और दाएं जानिम से, दोनों जानिम से इशारा लगाया बगार अपनी लेन तबदील करते हैं, उसको लेन स्ट्रैलिंग कहते हैं आफ़ी बात जो डियर स्टुडेंट्स उसने हमें बताई है वो है ह결शिएत से के कवानीन की पासदारी करनी चाहिए और हमें अपनी और दूसरों की जान जो है उसकी हिफाज़त करनी चाहिए हमें सड़क के इखलाको आदाब का मजाहरा करना चाहिए इनको अपनाना चाहिए उनका इhtराम करना चाहिए ताके हम बेहतर माहूल पैदा कर सकें अपनी सड़कों पे environment का मतलब है माहूल तो इस तरह से हमने अपना माहूल बेहतर बनाना है traffic discipline ये क्या करता है traffic का discipline traffic का अच्छा निजाम जो है ये reflect करता है रोशनी डालता है मुझाहिरा करता है पेश करता है जाहिर करता है हमारी civility को civility कहते हैं तहजीब को ये जाहिर करता है कि हम कितने ज्यादा तहजीब याफता है हम कितने ज्यादा तहजीब वाले हैं कितने ज्यादा तमीज वाले हैं ये civility हमारी जाहिर करता है हमारा traffic का निजाम, traffic का discipline तो ये dear students हमारी translation है lesson number 14 की थोड़ी से मुश्किल और थोड़ी सी तवील है थोड़ी सी लंबी है लेकिन मैंने आपको जितने भी मुश्किल words थे उन सब के meanings जो हैं वो बोड पर लिख कर बता दी है और मुझे उमीद है कि आप इसकी translation असानी से कर लेंगे, समझ जाएंगे